आप सभी का स्वागत है Ravizone Farming Leader में। मैं रवि त्यागी, आपका होस्ट एंड दोस्त। मेरे सभी किसान भाइयों को मेरा राम राम। तो साथियों, आज हम आपको मिलाएंगे सोनू त्यागी से, जो गांव खिलवाई में रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं। किसान भाइयों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। सोनू जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे Ravizone Farming Leader में। आज हम आपके यहाँ जो आपने पशुपालन का काम कर रखा है उसे देखने के लिए आए। आप अपना पहले पूरा परिचय दें और उसके बारे में बताएं कि आपके पास आज की तारीख में कुल टोटल कितने जानवर हैं।
मेरा नाम सोनू त्यागी है और मैं गांव खिलवाई का निवासी हूं।
जी।
और इस समय मेरे पास 20-25 पशु हैं।
अच्छा अच्छा।
और जिनका दूध मैं अपनी ही डेयरी है मेरे पास।
अच्छा, मतलब तो जो इनका दूध वगैरह है वो आप क्या मतलब डोर टू डोर सेल करते हैं या कहीं हलवाई को देते हैं या आपके यहाँ खुद आके लोग लेके जाते हैं?
जी। नहीं, मेरी डेयरी है, उसी पे लोग आते हैं और दूध लेके जाते हैं।
अच्छा, मतलब आपने डेयरी कर रखी है।
जी।
तो डेयरी मतलब कैसे, ऐसी ही डेयरी है या किसी?
नहीं, ये आनंदा डेयरी से है। जो हाँ ले रखा है, जो गोपाल जी की है।
अच्छा, तुमने आनंदा का जो है वो बूथ ले रखा है। हाँ जी।
और बाकी दूध बचा हुआ हमारा वहाँ पे चला जाता है और वो बाकी यहाँ सेल हो जाता है।
अच्छा अच्छा। तो क्या जैसे कि आप अपना दूध वहाँ देते हैं, तो क्या और जो किसान भाई हैं जो और दूध का प्रोडक्शन कर रहे हैं, क्या उनसे भी आप दूध लेते हैं?
जी। हाँ, उनसे भी दूध लेते हैं।
तो करीब कितने किसान जो हैं अपना दूध आपके यहाँ देते हैं?
अभी मैं इससे नया जुड़ा हूँ, लगभग 30-40 किसान मेरे से जुड़े हुए हैं अब तक।
अच्छा
और 2.5 कुंटल के दूध आसपास मेरे पास है।
अच्छा, 2.5 कुंटल के करीब दूध है आपके।
जी।
अच्छा, एक चीज़ बताएं, जैसे कि हम ये डेयरियाँ इस तरीके से होती हैं, तो उन डेयरियों पे जो किसान भाई दूध देते हैं और जो एक आके दूध या काट के ले जाते हैं, उसमें और इसमें मतलब किसान को कौन से में फ़ायदा है?
जी। देखिए, फ़ायदा तो इसी में है कि डेयरी पे आप दूध ला रहे हैं तो उसका दूध अपने हाथ से काढ़ेंगे और उसमें तुम्हारे पशु कितना दूध दे रहा है आपको ये पता चलेगा।
जी। हम्म।
उनके कोई थन में तो कमी नहीं है, क्या आपके दूध में क्या दिक्कत आ रही है, ये सब की जानकारी तुम्हें मिलती रहेगी। आप जितना पशु से जुड़ेंगे आपके लिए बहुत अच्छी बात है।
अच्छा, तो हाँ, एक ये भी बात आती है कि कई बार देखा गया है कि पशुओं में थनैला रोग हो गया और वो गंदा पानी और दूध या कई,
जी। अब मान लो दूधिया दूधिया आता है, अपना दूध काढ़ा चला गया, आपको क्या बताएगा कि हाँ, उसमें आप देखें कितने थन आप गाय जो हैं या भैंस हैं बेकार हो चुकी हैं, किसी काम की नहीं रहती हैं।
हाँ, किस बीमार पशु का वो काट के आया है, वही बैक्टीरिया हमारे पशु के थनों में आ गए। हम्म।
तो आपने जो ये पशु रखे हुए हैं, मतलब दूध के पर्पज़ से रखे हुए हैं या आप सेल भी कर देते हैं?
ऐसा ये पशु तो हमारा पिछली कई पीढ़ियों से अपने पालते आ रहे हैं, किसान ही हैं हम भी। और अब आगे चल के, पहले तो दूध बिकता नहीं था, लेकिन आज परिवारों के इसमें जो है दूध भी बिकने लगा है और रेट भी ठीक मिलते हैं
जी हाँ, आप जो है मतलब इस काम को जो है एक बिजनेस के तौर से ले लिया गया है।
बिजनेस के तौर पे। जी
जी। तो जो उसमें पशु हैं वो भी आप सेल कर देते हैं?
हाँ जी, पशु भी सेल कर देते हैं और मोल भी ले लेते हैं।
अच्छा, मतलब कोई अच्छा होता तो कहीं से खरीद भी लेते हैं और जो अगर बेचना होता तो बेच भी देते हैं।
हाँ, और तो बेच भी देते हैं। अब हमारे पास एक भैंस आया और ये जी, ये अब 4 एक दिन में ब्याह लेगी हमारी ये,
अच्छा, ये झोटी है एक आपके पास? अच्छा अच्छा, तो ये सेल के लिए है?
और हम इसे जी ये सेल के लिए है।
अच्छा अच्छा, तो
ऐसा ज़्यादा पशु हो जाते हैं, उस पर रख रखाव ठीक से ना हो फिर क्या फ़ायदा, तो इसलिए
ये अब के जो है कौन से इलेक्ट्रिशन में है?
ये तीसरे में है।
अच्छा, तीसरे में है। तो क्या ये आपके घर की है झोटी, आप इसे कहीं से खरीद के लाए थे?
नहीं, मैं पिछली बार इसे मोल लाया था,
कहाँ से?
पिछले ब्यांत में ये नारनौल से आई थी जी।
अच्छा, इसे नारनौल से लेकर आए। तो ये मतलब कौन सी नस्ल की है?
ये Murrah में बताई थी जी हमें।
अच्छा, Murrah नस्ल है।
जी
नहीं, वैसे भी बहुत बढ़िया है देखने में, और अगर एक उससे देखा जाए काफ़ी सुंदर इसकी कद काठी है। जैसा कि मैं देख रहा हूँ इसकी आर्डर जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है, जो लेवटी है वो अच्छी भारी है।
जी जी जी
तो वो देखते हुए जैसे कि पिछले ब्यांत में ये आपके यहाँ रही है, तो इसने कितना दूध दिया?
जी। ऐसा जी, हमारे रख रखाव में और डेयरियों के रख रखाव में थोड़ा फ़र्क है।
अच्छा
हम लोग उतना रातम नहीं दे पाते इन पशुओं को जितनी इनकी कैपेसिटी है, इनको ज़रूरत है।
जी।
मिनरल मिक्सचर भी है और भी है, किसान नहीं दे पाता। ये न्यार डाल दिया, ज़्यादा से ज़्यादा चारा दे दिया और थोड़ा बहुत,
हाँ, वो चारा खा ले उसके हिसाब से रात डाल दिया।
हाँ थोड़ा थोड़ा बहुत खल डाल दी, चौका डाल दिया, यही किसान दे पाता है।
जी।
और बस यही चल रहा था। और 12 12.5 लीटर दूध इसने हमें दिया
अच्छा, इसने पिछले ब्यांत में 12 12.5 लीटर दूध दिया है।
जी।
और वैसे जो है बड़ी शांत है, बड़ी अच्छी देखने में भी बहुत ही वो लग रही है, और कद काठी वाकई खिंची तनी है एकदम से।
नहीं
और अपनी इस भैंस के बारे में सोनू जी आप क्या कहना चाहेंगे?
बस ये है कि ये बहुत सूदी है और कोई भी बच्चा कोई भी इसके आसपास जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, और ना किसी से लड़ती है, बिल्कुल शांत स्वभाव की, खुल भी जाए तो यहीं घूमती रहेगी।
अच्छा, तो सोनू जी जैसा कि आपने कहा कि ये हम सेल कर सकते हैं इस भैंस को, अगर कोई सामने से जो किसान भाई या कोई डेयरी वाले जो लोग हैं जो डेयरी का काम करते हैं वो ख़रीदना चाहें तो वो आपसे कैसे कांटेक्ट करें?
जी।
बस यहीं घर पे मिलना होगा उन्हें।
अच्छा, घर पे मिलना होगा।
और
और एक बार आप अपना नंबर किसान भाइयों को बता दें।
मेरा नंबर है 9997887099।
अच्छा, तो साथियों, सोनू जी ने अपना नंबर बताया। अगर आपको ये उनकी झोटी अच्छी लगे या आप ख़रीदने के इच्छुक हैं तो आप उनके नंबर पर कॉल करके उनका पता और उनकी जगह का पता आप कर सकते हैं। दूसरा, ये नंबर मैं वीडियो की स्क्रीन पे भी डालूंगा, जहां से आप लेके कॉल कर सकते हैं। तो सोनू जी, जैसे कि आप इस व्यवसाय में लगे हुए हैं, तो आप इसके माइनस और प्लस दोनों पॉइंट पूरी तरह समझ गए होंगे।
जी जी
आपने पुश्तैनी काम है, पहले बड़े बुजुर्ग करते थे, फिर आपने इसे देखा, उनसे सीखा और आपने करना शुरू कर दिया।
जी।
तो जैसे कि ये दूध का काम है, ये किसान के लिए लाभकारी है या मतलब नुकसानदायक है?
नहीं, अगर तरीके से किया जाए तो लाभकारी है।
जी
आप इसमें केवल दूध के पीछे ना रहें कि
हाँ, दूध के मतलब रेट जो है गांव में अच्छे नहीं मिल पाते।
मुझे आप जो है दूध ही बेचना है।
जी,
आप इसमें अच्छे पशु तैयार करके और उन्हें झुके पे बेच सकते हैं तो अच्छे पैसे मिल जाएंगे आपको।
मतलब दूध के साथ ब्रीडिंग पे भी काम किया जाए।
हाँ जी।
जी, तो मतलब इससे लाभ उठाया जा सकता है।
आ जी जी।
अच्छा, तो जैसे आपके यहाँ पशु हैं, तो आपने इसमें कितने पशु ऐसे हैं कि जो आपने अपने यहाँ तैयार किए हैं?
सब ये मेरे ज़्यादातर घर ही के हैं और एक ही गाय लाया था मैं मोल की शुरू में, और सब उसी के बच्चे हैं।
अच्छा, आज गाय आपके पास कितनी है?
मेरे पास इस टाइम हम बेचते रहते हैं हर साल, और 8-10 गाय अब भी मेरे पास हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, वो उसी के हैं, आपने कोई खरीदी नहीं है गाय?
जी जी जी।
मतलब सेल करते रहते हो, वो आपने खरीदी नहीं कोई भी, सब एक ही गाय की संतान है सब।
नहीं नहीं, अब ये हाँ जी, और ज़्यादातर ये गाय ऐसी हैं, इनमें ज़्यादातर बच्चा ही देती हैं ये, और बछड़े तो बहुत कम देते हैं,
अच्छा अच्छा, हाँ, ज़्यादातर बछिया ही होती हैं।
बच्चा ही होती हैं।
तो जो सामने से किसान भाई देख रहे हैं, उनसे इस डेयरी और पशुपालन के बारे में आप और क्या कहना चाहेंगे?
जी। ऐसा है जी, इन्हें तो जितना खिलाओगे उतना ही देंगी, और अच्छी इनकी देखभाल करो तो सही है।
जी, तो सोनू जी, आपने किसान भाइयों को ये डेयरी और पशुपालन के बारे में जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
तो साथियों, आपने ये वीडियो देखी और सोनू जी के विचार सुने और उनसे पशुओं के बारे में जाना, और उनके पास एक झोटी सेल के लिए भी है। अगर किसी भाई को वो अच्छी लगे और ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को जरूर दबाएं। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं Ravi Tyagi, Ravizone Farming Leader से।